नमस्कार, Aamne Samne में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे साथ हैं Shri Rajpal Singh Shekhawat, minister local self government urban development housing Rajasthan. मंत्री जी, स्वागत आपका कार्यक्रम में।
नमस्कार, thank you.
चलिए जी, मुश्किल प्रश्न पहले निपटा लेते हैं। मंदिर विवाद सुलझ गया?
मंदिर विवाद नाम की कोई चीज़ नहीं थी। डेफिनेटली डेवलपमेंट के ऑब्स्ट्रक्शंस के अंदर कोई अगर चीज़ें आती हैं तो उनको कई बार रिमूव करना ज़रूरी होता है। रिमूव करना एक अलग शब्द है और रीलोकेट करना अलग शब्द है। जो
तो ये कुछ कंफ्यूजन रहा कि असल में रीलोकेट ना समझ के लोगों ने रिमूव समझा।
हाँ, जो रिमूवल समझ रहे हैं वो तो बिल्कुल गलत समझ रहे हैं, ये रीलोकेशन था। और उसमें नहीं, सवाल आरएसएस या बिना आरएसएस के नहीं है।
तो सर आरएसएस ने गलत कैसे समझा?
सवाल ये है कि वो रीलोकेशन गलत समझा, लेकिन रीलोकेशन का भी एक प्रक्रिया है, रीलोकेशन का एक तरीका है। हम समझते थे कि रिस्पेक्टफुल रीलोकेशन जिस प्रकार से होना चाहिए था, कई जगह पर उस प्रकार का रिस्पेक्टफुल रीलोकेशन लापरवाही की वजह से नहीं हो पाया।
लेकिन आ, क्या ये सच नहीं है कि पहले जो भी जहां भी जो मंदिर रिलोकेट हुआ है वहां पंडितों से और सबसे बात की गई थी?
जहां तक संभव हो पाया बात करने की कोशिश की गई, लेकिन फिर भी मैं समझता हूं उनसे और बेहतर काम किया जा सकता था।
कोई क्रिएटिव सॉल्यूशन नहीं है कि मंदिर वहीं बने रहें और मेट्रो भी चली जाए और सड़कें भी चौड़ी हो जाएं और डेवलपमेंट भी हो जाए?
इस सॉल्यूशन को ढूंढने के लिए हमारी पार्टी के अध्यक्ष और मेरे मंत्री के मंत्रिमंडल के सहयोगी अरुण चतुर्वेदी और मंदिर संघर्ष समिति के लोग मिलकर इस प्रकार का समाधान ढूंढ रहे हैं, जिस समाधान के अंतर्गत मंदिरों की प्रतिष्ठा सुरक्षित रहे, लोगों की भावनाओं आहत आहत नहीं हो और साथ में डेवलपमेंट के काम भी ना रुके। इन तीनों का एक प्रकार से सिंक्रोनाइज करके किस प्रकार का सॉल्यूशन निकल सकता है, उस दिशा में बातचीत चल रही है, बातचीत सही दिशा में आगे बढ़ रही है।
और हमें पूरी पूरी उम्मीद है जी कि एक ऐसा सोल्यूशन निकलेगा।
बिल्कुल।
लेकिन आगे की बताइए जी। चलिए, ये तो रहा कि भाई वो मंदिर संघर्ष समिति के साथ बैठे हुए हैं और वो कार्यक्रम चलने लग रही है। तीस जून का हाई कोर्ट ऑर्डर है कि बिना इजाज़त जो भी धार्मिक स्थल है, इसमें कोई हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, मैं किसी का नाम नहीं ले रही हूँ, जो भी धार्मिक स्थल बिना इजाज़त है वो हटाए जाएं। और खास करके जैसे जो राजा पार्क में पंचवटी सर्कल है कि वो वो तो हमारे लोगों के देखते देखते पहले छोटा सा सर्कल था और अब तो वो सड़क इतनी सी रह गई है और इतना बड़ा वहां पर एक पूरा का पूरा मंदिर बन गया है। जहाँ धर्म आ जाता है वहां पर लॉजिक, लॉ, ये चीज़ें नहीं आती, सिर्फ इमोशंस आ जाती हैं। लेकिन आज जब हाई कोर्ट ने जेडीए को और कलेक्टर को बोला है कि विद इन सिक्स वीक्स हमारा ऑर्डर कंप्लाई करें, आप क्या करेंगे?
इसको टोटलिटी में देखना पड़ेगा। इसका बैकग्राउंड है, गुजरात के अंदर एक, गुजरात में एक पिटीशन लगी थी। इस पिटीशन के तहत ये आदेश दिया गया कि जितने भी इलीगल रिलीजियस स्ट्रक्चर्स उनको रिमूव किया जाए। उसके खिलाफ गुजरात की कोर्ट, गुजरात की सरकार सुप्रीम कोर्ट में गई और सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि हिंदुस्तान भर में जितने भी रिलीजियस स्ट्रक्चर्स हैं जिनकी सैंक्शंस नहीं है, उनकी संख्या के लिए सारे चीफ सेक्रेटरीज अपना एफिडेविट दें।
जी।
Rajasthan के चीफ सेक्रेटरी ने एफिडेविट दिया, उस वक्त भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं थी, और उस एफिडेविट के बाद में कई जगह पर मध्य प्रदेश में भी हटाए गए, कई जगह हटाए गए। यहाँ पर स्ट्रक्चर्स को हटाने के लिए कुछ ट्रैफिक में रास्ते में आ रहे थे, कुछ मेट्रो के रास्ते में आए, कुछ रिंग रोड के रास्ते में आए। मेरा ये मानना है कि लोगों का भी ये मानना है कि विकास के लिए मंदिर रास्ते में ना आए, illegal structure, illegal religious structure सामने नहीं आए।
सिर्फ मंदिर ना कहें, रिलीजियस स्ट्रक्चर।
मैं कह रहा हूँ कोई भी कोई भी रिलीजियस स्ट्रक्चर है उसमें लोगों की आस्थाएं जुड़ी हुई है, उनकी भावनाएं जुड़ी हुई है। कानून आदमी के लिए बनता है, आदमी कानून के लिए नहीं बनता। इसलिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि लोगों की आस्था जिन मंदिरों में है, लोगों की भावना जिस मंदिरों में है, उन उन मंदिरों को हटाते वक्त लोगों की भावनाओं का ख्याल रखा जाना चाहिए था।
नहीं तो आप क्या कह रहे हैं कि
वो कहीं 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 थोड़ी बहुत कमी रही है।
तो आप ये कह रहे हैं कि किसी भी रिलीजियस स्ट्रक्चर को हटाने से पहले कोर्ट का ऑर्डर ना देख के लोगों की भावनाओं को देखे जाए। तो सर अभी जो हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया है जिसका आपको सिक्स वीक्स कंपाइल करने मिला भी कि इसके लिए आपको सिक्स वीक्स में कंप्लाई करना है, तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो जाएगा, फिर क्या करेंगे आप?
मैं सब मैं सब मैं समझता हूँ कोर्टों मैं समझता मैं समझता हूँ कि कोर्ट के निर्देशों की पालना ना हो ये किसी का मन नहीं है, लेकिन कोर्ट के निर्देशों की पालना पालना के रास्ते में जनता की भावनाएं आहत हो जाए, ये दोनों चीज़ें नहीं होनी चाहिए।
क्या ऑर्डर देंगे जेडीए को और कलेक्टर को?
इनके बीच का किस प्रकार से सॉल्यूशन निकल सकता है कि जनता की आस्था, लोगों की भावना।
मंत्री Rajpal Singh शेखावत क्या करेंगे?
Rajpal Singh Shekawat Rajpal Singh शेखावत लोगों की आस्था और भावनाओं का सम्मान करते हुए कोर्ट के निर्देशों का भी सम्मान करने का प्रयास करेंगे।
छह हफ्ते खत्म होने वाले हैं। सर ये बहुत डिप्लोमेटिक आंसर था।
मैं समझता हूँ इसमें डेमोक्रेसी में सबसे प्राइम चीज़ जो है वो डेमो है। डेमोक्रेसी में, लोकतंत्र में लोक के लिए ही राष्ट्र कोई किसी सरकार बनी है।
नहीं मतलब आप लोग कुछ अगर इससे पहले कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो और फिर जेडीए के अफसर और कलेक्टर को जा जा के वहां पे पेशी करनी पड़े, क्या आप लोग कोई सकारात्मक कदम उठा रहे हैं कि भी हम अपनी तरफ से ये लगा रहे हैं, कुछ तो हो सर?
कोर्ट, हम कोई हाइपोथेटिकल सवाल का जवाब तो नहीं दूंगा, लेकिन मैं ये जरूर कहना चाहूँगा कि कोर्ट भी अल्टीमेटली जनता के लिए बने, चाहे कोर्ट बना हो, चाहे सरकार बनी हो, कोई इंस्टीट्यूशन बना हो, जनता से परे नहीं है। इसलिए जनता की आस्था और जनता की भावनाओं के प्रतिकूल जाकर के रूथलेसली कोई काम किया जाए, इसके पक्ष में नहीं है।
सर ऐसा तो नहीं है ये अभी हाँ। निकाय चुनाव पे नजर रख के तो नहीं कह रहे ना?
इस पर सवाल चुनाव का नहीं है, आस्थाओं का सवाल चुनाव से जुड़ा हुआ नहीं होता।
निकाय चुनाव में क्या रहेगा जी?
निकाय चुनाव में आप देख रहे हैं Rajasthan में जब विधानसभा के चुनाव हुए तभी से पूरे हिंदुस्तान से कांग्रेस का सफाया शुरू हो गया। लगातार
लेकिन अभी थोड़े से कह रहे हैं कि भाई लोगों में थोड़ी सी नाराजगी है कि जिन वादों पर भाजपा आई थी Rajasthan में इतने भारी बहुमत के साथ, वो अभी काम दिखना नहीं शुरू हुआ।
काम दिखना शुरू हुआ, इसी का परिणाम हुआ कि लोकसभा में 25 में 25 सीटें जीते गए। निकाय के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीती।
वो तो वो मोदी वेव नहीं थी जी।
मैं समझता हूँ इसे मोदी वे माने, बीजेपी में माने, कुछ भी माने, कांग्रेस मुक्त भारत करने की जनता की जो भावना है उसके अनुकूल रिजल्ट आए हैं। अभी जो चुनाव होने वाले हैं उन चुनावों में कांग्रेस का साफ होगा सुपड़ा।
हम्म ठीक, ये तो अभी पता चल जाएगा, दो चार दिन की बात रह गई है। एनएस वो अपने इसके भी चुनाव आ जाएंगे, यूनिवर्सिटीज़ के भी आ जाएंगे, स्टूडेंट इलेक्शन के भी और इसके भी आ जाएंगे। मैं आपसे अतिक्रमण से से जुड़े हुए एक और प्रश्न पूछना चाहती हूँ। हमें दिख रहा है कि अच्छी बात है जो इलीगल कंस्ट्रक्शन है उसको हटा रही है सरकार और आपके नीचे जेडीए है, नगर निगम है, हाउसिंग बोर्ड है, कि भाई जो भी जहां पर भी जो इलीगल स्ट्रक्चर है, क्योंकि पहली बात तो वो अनसेफ होते हैं डेफिनेटली, और उनको आप हटाने का प्रयास करें। लेकिन सर पाँच पाँच आठ आठ साल से लोगों के मकान बने हुए, तिमंजिला मकान बन गए, शादियां हो गई उस घर में। सर ये कब होगा कि जिस अफसर ने तब आंखें मूंदी जब ये शुरू हुआ था, कहीं ना कहीं थोड़ी सी जिम्मेवारी उसकी भी आए, क्योंकि ये तो साफ साफ भ्रष्टाचार है।
इसमें कोई दो राय नहीं है कि जिस प्रकार का स्ट्रक्चर इन ऑर्गेनाइजेशन का बना हुआ है, उसका अफसर आज है कल चला गया, उसको ट्रेस करने के लिए पीछे पीछे कोई नहीं जाता। इसमें कोई दो राय नहीं कि जिसके राज में इलीगल कंस्ट्रक्शन बना, जिसकी देखरेख में इलीगल कंस्ट्रक्शन बनाया, जिसकी जिम्मेदारी थी इलीगल कंस्ट्रक्शन को हटाने की, उसने जिम्मेदारी को नहीं निभाया है, उसको जिम्मेदार किस प्रकार से बनाया जा सकता है, उसको किस प्रकार से बुक किया जा सकता है, इसके लिए क्या मैकेनिज्म हो, इस बारे में हम सोच रहे हैं।
हम्म उसे जिम्मेवारी नहीं ली, बिल्कुल।
जल्दी एक मैकेनिज्म इवॉल्व करेंगे जिसके माध्यम से जिसके समय में जिसकी लापरवाही के कारण इलीगल कंस्ट्रक्शन बन रहा हुआ हो, उसके खिलाफ हम कार्रवाई करेंगे।
क्यों ना हर जगह कोई एक तख्ती सी लगा दी जाए या कुछ ऑनलाइन ऐसा आ जाए कि भाई जहां पर जब जो अफसर जिम्मेवार रहा है, ताकि आठ साल बाद भी जाके देखे कि हाँ इस अफसर ने तब किसी भी कारण कोई भी मॉनेटरी या अदरवाइज बेनिफिट के लिए आंखें बंद करी और इसकी वजह से इलीगल कंस्ट्रक्शन हुआ। हम उम्मीद करते हैं, क्योंकि जी हर बार तो ये कब तक चलता रहेगा, है ना, कि भाई हम लोग वो लोग इलीगल स्ट्रक्चर बनाते रहे, हम दो अफसर पैसे ले लें तीसरा अफसर तोड़ दे, दो अफसर पैसे ले लें तीसरा अफसर तोड़ दे, ये एक पुख्ता सोल्यूशन ही निकलेगी। दूसरी बात सर, अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर से हमारा ये रहेगा कि आप लोग बात करते हैं jaipur को सिंगापुर बनाने की, और हम बात करते हैं कि jaipur को सर अपने सिविल लाइंस जैसा ही बना दो। कैसे? एक ब्रेक के बाद, हम ब्रेक के बाद अभी वापस आते हैं। आप लोग देख रहे हैं Aamne Samne. ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। अगर कहीं से भी जाना हो तो हम लोग सोचते हैं यार किसी तरह घूमते फिरते चलो यार सिविल लाइन से होते हुए निकल जाए, साफ सुथरा शहर, चौड़ी चौड़ी सड़कें, हरे पेड़। एक बार तो लगता है jaipur में है ही नहीं सर, सिंगापुर रहने दो आप तो ना jaipur को अपने जहाँ आप लोग रहते हो ना मंत्रीगण, वहाँ जैसा बना दो, सिविल लाइन्स जैसा, गांधीनगर जैसा।
हमने कभी कहा नहीं कि हम हमने कभी कहा नहीं कि हम jaipur को सिंगापुर बनाना चाहते हैं।
हम्म
हमारा तो हमेशा से मानना रहा है कि jaipur वर्ल्ड क्लास सिटी बना रहा है। jaipur जिसे दुनिया के अंदर लोग हिंदुस्तान के पेरिस के रूप में जानते हैं, वो हिंदुस्तान के पेरिस के रूप में जानने वाला हिंद,
सर आज वैसे बारिशों में देखें ना तो वेनिस ज्यादा है और पेरिस कम है, कश्ती लेके निकल जाओ।
हाँ हाँ यस, बिल्कुल सही करिए आप। इस, लेकिन इस शहर को हम किस प्रकार से असली jaipur बना सकें, आप देख रहे हैं जिस प्रकार का jaipur ओरिजिनली बना हुआ था वो पूरे शिल्प शास्त्र पर आधारित था। उसके ड्रेनेज ले लें, उसका सिवरेज ले लें, उनकी रोड्स ले लें, उनके बारे में मैं समझता हूँ दुनिया भर के शिल्पकार Rajasthan jaipur की बड़ाई करते हैं। लेकिन jaipur का जो एक्सपांशन हुआ, जिसकी चर्चा भी करी थी, लीगल कंस्ट्रक्शन की बात आप कर रही थी, उस एक्सपांशन के कारण कुछ जो एनोमलीज डेवलप हुई है और जो ग्रोथ हुई है, कैंसरस ग्रोथ हुई है jaipur की, वो कैंसरस ग्रोथ किस प्रकार से ठीक की जा सके, ये हमारी चिंता का विषय है।
बिल्कुल।
अब मुझे जान के बड़ा अफसोस हुआ कि हिंदुस्तान की आज़ादी के सड़सठ साल बाद भी Rajasthan की राजधानी jaipur के अंदर ड्रेनेज का प्लान नहीं है।
कोई वो तो हमें हमें तो दिखता है सर।
अब जब हाँ ड्रेनेज का प्लान नहीं है, ये सबको दिखता है, लेकिन सबको ये दिखता है पानी भरा हुआ, लेकिन इसका सॉल्यूशन का प्लान भी हमने कभी बनाने की कोशिश नहीं की, ऐसा नहीं लगा। मुझे पहली बार लगा, मैंने कहा है कि न केवल jaipur बल्कि Rajasthan की जितनी म्यूनिसपैलिटीज़ है, उन म्यूनिसपैलिटीज़ के लिए ड्रेनेज का मास्टर प्लान बने। उस मास्टर प्लान के हिसाब से हम आने वाले समय के अंदर उस ड्रेनेज का और स्टॉर्म वाटर का निकासी किस प्रकार से कर सके। मैंने अभी सभी लोगों को बुला के कहा कि न केवल jaipur बल्कि Rajasthan की जितने भी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है, म्यूनिसपैलिटीज़ है, उन सभी के लिए और बड़े बड़े शहरों के लिए खासतौर से सिटी डेवलपमेंट प्लान बने, सिटी ड्रेनेज प्लान बने, सिटी सैनिटेशन प्लान बने और बड़े बड़े शहरों का सिटी मोबिलिटी प्लान बने। ये आज तक हम किसी प्लान में जब बार बार कहते हैं कि इंटीग्रेटेड प्लान की बात करते हैं,
वो विजन 2020 की भी बात करते होते हैं सर।
हाँ कोई लोग पता नहीं किसकी बात करते हैं, लेकिन Rajasthan का विकास और शहरी विकास जिस प्रकार से इंटीग्रेटेड फॉर्म में होना चाहिए था, उस इंटीग्रेटेड फॉर्म में करने के लिए प्लानिंग की दृष्टि से कोई काम यहाँ पर नहीं हुआ।
हाँ।
मैं उम्मीद करता हूँ मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले समय में इसका हम इंटीग्रेटेड वे में डेवलपमेंट कैसे करें, इसका मास्टर प्लान तैयार कर लेंगे।
सर एक ये हम्म नहीं, ये बिल्कुल आपकी बात सीख है, क्योंकि सर जब हम लोग देखते हैं ना तो विधानसभा से आप बस पैदल ही निकल लीजिए तो वहाँ पे ये कठपुतली नगर है और इतने कूड़े के ढेर हैं, इतना बुरा हाल है सर। ऊंची ऊंची दीवारें बना के उसके पीछे छुपाने से मेरे ख्याल से वर्ल्ड क्लास सिटी नहीं बनेगी।
बिल्कुल सही कहा, मैं वर्ल्ड क्लास सिटी की बात नहीं, मैं तो मैं तो jaipur को jaipur बनाने की बात कर रहा हूँ। इसमें कोई दोहरा नहीं, jaipur का जिस ढंग से एक्सपांशन हुआ है, आपने सही कहा, उसके मुकाबले जो मॉडर्नाइजेशन सफाई का होना चाहिए था हम नहीं कर पाए। अब एक इसका डोर टू डोर कलेक्शन के माध्यम से किस प्रकार से इस गार्बेज का कलेक्शन हम कर पाए, और उसके बाद में उस सॉलिड, हाँ सुन रहे हैं आप,
और पिछले एक साल से सुन रहे हैं सर, फिर कभी सुनते हैं आपकी कमेटी नहीं बनती, फिर हम कभी सुनते हैं कि वो टेंडर नहीं होता।
आप और भी कुछ सुने इसके अलावा।
हाँ।
मैं कह रहा हूँ कि हम उसको डोर टू डोर कलेक्शन करने के साथ में इसका सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट किस प्रकार से किया जाए। पहले हमने सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का और डोर टू डोर कलेक्शन का एक टेंडर सरकार ने किया था, लेकिन बाद में स्टडी करने पर जानकारी मिली कि डोर टू डोर कलेक्शन का जो करेक्टर है और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का करेक्टर है वो बिल्कुल डिफरेंट है, उनकी टेक्नोलॉजी भी डिफरेंट है, उनका काम भी डिफरेंट है, इसलिए हमने उसको इसको अलग किया है। अब डोर टू डोर कलेक्शन के लिए अलग टेंडर करेंगे और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए अलग टेंडर करेंगे। जब तक डोर टू डोर कलेक्शन करने की बातें तो हो सकती है, लेकिन डोर टू डोर कलेक्शन करना इतना आसान काम नहीं है जितना आप समझ रहे हैं, बिल्कुल आसान काम नहीं, इस आसान काम नहीं है।
नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल नहीं है, सही कह रहे हैं। हम्म हम्म
मैं समझता हूँ इस बड़े काम के लिए जब तक हम सब लोग जनता की जनता की सहायता नहीं लेंगे, उनकी सहभागिता नहीं लेंगे, तब तक इस दिशा में हम काम नहीं कर पाएंगे। एक तरफ डोर टू डोर कलेक्शन और दूसरी तरफ सफाई व्यवस्था का मैकेनाइजेशन, मैकेनाइजेशन और तीसरा उस गार्बेज का किस प्रकार से हम ट्रीटमेंट करके उसको प्रोडक्टिव बनाएं, ये तीसरा डायमेंशन।
सॉलिड वेस्ट, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। हम्म
इन तीनों डायमेंशन पर जब तक हम काम नहीं करेंगे तब तक हम समझते हैं jaipur को उस रूप में jaipur नहीं बना सकेंगे जिस रूप में आप jaipur को वर्ल्ड क्लास सिटी मान रही हैं।
नहीं सर, मैं तो बड़े सिंपल सी चीज़ों में मान रही हूँ कि सफाई हो, ड्रेनेज हो और टॉयलेट्स हों, मतलब बहुत ही सिंपल है मेरे ख्याल से तो ये तो वर्ल्ड सिटी से भी बहुत ही शायद नीचे है हमारी सोच पर। कोई बात नहीं सर, हम थोड़े में ही खुश हो जाते हैं। लेकिन एक आपसे मैं सवाल पूछना चाहूँगी, उसका जवाब आपने आधा तो काफ़ी हमारे मेरे पिछले प्रश्न में ही दे दिया कि भाई आप सारे म्यूनसिपैलिटीज़ को कह रहे हैं कि भाई अपने अपने शहर में आप ड्रेनेज के ऊपर चेक करें, क्योंकि सर अक्सर ये देखा जाता है कि जो अर्बन डेवलपमेंट हाउसिंग मिनिस्टर होते हैं उनका पूरा फोकस अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी पर रहता है, और क्योंकि आप jaipur के हैं तो ऐसा तो नहीं है कि भाई हाँ बस मेरी कंस्टिट्यूंसी मेरे jaipur को बहुत अच्छा बना दे।
नहीं व्हाट
बाकी शहरों में सिवाय ये स्मार्ट सिटी जो सेंटर का प्लान है या हम लोग और भी जो चीज़ें कर रहे हैं जिसके लिए पता चल रहा है इतने इतने फंड्स आ रहे हैं, और कुछ आप सोच रहे हैं कि भाई यस ये दो तीन मेजर प्रोजेक्ट्स मैं बाकी शहरों में करके जाऊं, जाऊं नहीं मतलब करके रहूं।
मैंने आपसे भी निवेदन हाँ मेरा ये कहना है कि अब आपने लेड लाइटों का बड़ा नाम सुना, एलईडी लाइट्स का बड़ा नाम सुना होगा।
हम्म हम्म
हमने अगले तीन साल में Rajasthan की पूरी 100 लोकल बॉडीज, 180 लोकल बॉडीज़ को के अंदर 25 लाख से ज़्यादा लाइटों को हम अगले वाले तीन सालों में लेड लाइट में तब्दील कर देंगे।
ठीक है।
ये एक हज़ार करोड़ रुपए से ऊपर का प्रोजेक्ट है, जहाँ जोबनेर जैसी छोटी सी नगर पालिका से लेकर के jaipur म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन जैसी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन, यहाँ पर किसी प्रकार का कोई अंतर नहीं किया जाएगा।
हम्म हम्म
ये लेड लाइट ऐसे मैंने कहा ड्रेनेज का प्लान किया, ड्रेनेज का प्लान केवल jaipur के लिए नहीं बनाना चाहते हम, सिटी डेवलपमेंट प्लान केवल jaipur के लिए बनाना चाहते, हम सिटी मोबिलिटी प्लान केवल jaipur के लिए नहीं बनाना चाहते। जब भी मैं कहता हूँ कि डेवलपमेंट प्लान बनाएंगे तो मैं jaipur के रेफरेंस से बात नहीं करता, मैं Rajasthan के रेफरेंस से बात करता हूँ। जब मैं कहता हूँ सॉलिड, मैंने कहा जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की बात करता हूँ तो केवल jaipur की बात नहीं करता।
और ये बहुत ज़रूरी है, तो संपूर्ण Rajasthan के लिए बात है।
इसलिए हम न केवल इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट करेंगे हाँ। बल्कि इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे डेवलपमेंट का, इन दोनों डायमेंशन के साथ में हम काम करेंगे।
मंत्री जी, आपने कहा है कि भाई सिविक बॉडीज़ में पैसा ही नहीं है, तो जब हम लोग इतने इतने प्लान्स बना रहे हैं तो उनको एग्जीक्यूट करने के लिए पैसा कहाँ से आएगा? इसके बारे में भी कुछ सोचा है या वो अर्बन डेवलपमेंट टैक्स जो बढ़ा रहे हैं वो उसमें कवर हो जाएगा? एक ब्रेक के बाद हम अभी वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। टैक्स तो हम बहुत सारे देते हैं, लेकिन फिर उसके बाद सर सड़कों में खड्डे हैं, शहर गंदा है, चलिए वो सब छोड़िए। आप मुझे बताइए कि हम ये मानते हैं सिविक लोकल बॉडीज़ में आप कह रहे हैं कि पैसा नहीं है, बड़े बड़े फिगर्स बताए सर, kota जोधपुर 2000 करोड़ 3000 करोड़, तो हमने तो इतने फिगर्स ही नहीं सुने थे, इतना इतना नुकसान में क्या करेंगे सर?
ये
ऐसा तो नहीं कि भाजपा के पता चला चार साल तो नुकसान की भरपाई में निकल गई, अब हमारे पास पैसा है अब हम काम करेंगे, तो सर कहाँ से आएगा पैसा इस सब डेवलपमेंट के लिए?
आपको जो आश्चर्य हुआ कि 2000 करोड़ बाईस हज़ार करोड़ के नुकसान के अंदर लोकल बॉडीज़ है, ये आश्चर्य आपको नहीं पूरी Rajasthan की जनता को हुआ, मुझे भी आश्चर्य हुआ है।
हम्म
लेकिन ये हमको विरासत में मिला है। लेकिन मैंने ये कभी नहीं कहा है कि 2000 करोड़ का घाटा या बाईस सौ करोड़ रुपये का घाटा होने के कारण हम काम नहीं करेंगे। जैसा कि मैंने कहा एक हज़ार करोड़ रुपए की हम एलईडी लाइटों की तब्दीली कर रहे हैं।
हम jaipur ही नहीं, Rajasthan के अर्बन डेवलपमेंट के पूरे डायमेंशन को, पूरे उसके उसके डायनेमिक्स को बदलना चाहते हैं। इसलिए मैं कहता हूँ पैसा कभी भी इम्पेडिमेंट नहीं रहेगा। लेकिन मैं ये जरूर कहना चाहूँगा, पैसा बर्बादी के लिए नहीं होता। पैसे का प्रोडक्टिव यूटिलाइजेशन, उसका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन किस प्रकार से कहें, दुर्भाग्य से कांग्रेस की सरकार ने उस पैसे का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन नहीं किया। और हाँ, हम करेंगे, निश्चित रूप से करेंगे।
आप करेंगे?
हाँ। और इसी का प्रमाण है कि जो जो हमको दो दो हजार करोड़ रुपए के गड्ढे देखे गए, चाहे जोधपुर में देखे गए हों, चाहे वे kota में देखे गए हों और चाहे jaipur में दिए गए हैं, उन गड्ढों को हमने एक साल में भर दिया है लगभग लगभग। इसलिए इसलिए मैं कहना चाहता हाँ, अर्बन डेवलपमेंट टैक्स की बात कही आप।
सर अर्बन डेवलपमेंट टैक्स,
अर्बन डेवलपमेंट टैक्स के बारे में आमतौर पर मिसकंसेप्शन है।
हम्म
आप अभी jaipur को सिंगापुर बनाना चाहती थी, आप उसको आप उसको वर्ल्ड क्लास सिटी के सिविलाइज बनाना चाहती थी, या आप उसको स्मार्ट सिटी बनाना चाहती हैं।
नहीं मैं नहीं चाहती थी सर, मैं तो सिविल लाइन से बना रही थी।
अब हम ये भी देखना पड़ेगा कि हम सिंगापुर बनाना चाहें, बम्बई बनाना चाहें, नागपुर बनाना चाहें, तो हम ये भी देखें कि जनता कितना पैसा अपने इस काम में कंट्रीब्यूट कर रही है।
और उसके बाद भी क्या करी, क्योंकि अपनी जिम्मेवारी है।
तो हाँ, अब हाँ, कर रही है, हाँ, कर रही है। नहीं, नहीं, जनता, ये कोई सरकार कोई जनता से अलग नहीं है।
नहीं है,
सरकार को अलग माने, जनता को अलग माने और करे।
आप हमारे प्रतिनिधि हैं जी,
हम जब हम जब society के डेवलपमेंट की बात करते हैं तो सरकार और society दोनों मिलकर कलेक्टिवली उसको डेवलप करने की कोशिश करेंगे।
बिल्कुल।
अब यूडी टैक्स का अगर हम फॉर्मूला देखें, जहाँ पर कई लोग इसे यूडी टैक्स कहते हैं, कहीं पर लोग प्रॉपर्टी टैक्स कहते हैं। हमने उसको कैलकुलेट कराया तो मालूम पड़ा कि jaipur में केवल तिरासी रुपये एक आदमी देता है, jaipur जैसे शहर में, बाकी Rajasthan के शहरों की छोड़िए आप, जबकि बम्बई में तीन सौ पच्चीस रुपये देता है, नागपुर में दो सौ साठ रुपये देता है।
सर बढ़ा रहे हो मतलब,
हैदराबाद, तो मैं बढ़ाने की बात नहीं कर रहा, मैं बता रहा हूँ हाँ। वहाँ ऐसे ही जीडीपी के रेफरेंस से बात करें, नागपुर की बात करें, सब जगह Rajasthan का पैसा बहुत कम है। किसी सिटी के जीडीपी के मुकाबले कितना पैसा पर कैपिटा कंट्रीब्यूशन हो रहा है, अगर हम ये देखें तो दुनिया भर के जितने भी अर्बन डेवलपमेंट के एक्सपर्ट्स वो कहते हैं कि डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर जीडीपी, शहर की जीडीपी का तीन प्रतिशत और डेवलपिंग सिटीज के अंदर, डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर शहर की जीडीपी का दो प्रतिशत कंट्रीब्यूट होना चाहिए प्रॉपर्टी टैक्स के रूप में या यूडी टैक्स के रूप में।
और यहाँ कितना हो रहा है?
और jaipur के अंदर हो रहा है point zero one nine percent. अब point one zero nine, point zero one nine percent का कंट्रीब्यूशन देखें, अगर आप उसको सिंगापुर बनाना चाहते हैं तो मैं समझता हूँ ये कल्पना, मैं, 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 मैं पूरा निवेदन करना चाहता हूँ कि jaipur के अंदर जब jaipur हिंदुस्तान आज़ाद हुआ था, उस वक्त टैक्स के रूप में जो कलेक्शन था वो शहर की जीडीपी के मुकाबले तब ज़्यादा था, आज वो घट गया है।
possibly हम्म या हम या हम अच्छी सहूलतें चाहते हैं, बिल्कुल। हम्म
यानी जो कंट्रीब्यूशन, जनता का कंट्रीब्यूशन jaipur को साफ सुथरा रखने के लिए हिंदुस्तान की आज़ादी के समय था, वो घटता घटता अब point zero one percent, one nine percent रह गया है।
आज कम हो गया,
मैं समझता हूँ इस रेशो को इंप्रूव करने की जरूरत है, क्योंकि सफाई करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी सरकार पर है, इस पर कोई सरकार पीछे नहीं हट रही। लेकिन इसमें जब तक जनता की सहभागिता नहीं होगी, और कई रूपों में सहभागिता होगी, आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे।
तब तक आगे नहीं बढ़ सकते। बिल्कुल बिल्कुल। सर लैंड एक्विजिशन बिल तो कुछ आप लोगों का वहाँ पे दिल्ली में काबू सा नहीं आ रहा, रिंग रोड हो जाएगी सर पूरी?
तो रिंग रोड में ज़मीनें सारी सारी हमने हमारे हाथ में आ चुकी है, किसानों से हमने ज़मीन ले ली है, किसानों को हमने सेटिस्फाई कर दिया, उनको ज़मीनें दे दी है।
हम्म
और जहाँ तक एक्विजिशन एक्ट की बात है, एक्विजिशन एक्ट तो एग्जिस्ट करता है, जो जो नहीं, वो, वो एग्जिस्ट करता है।
हम्म सर जो मॉडिफाइड था, जो भाजपा लाना चाह रही थी,
तो इसलिए एक्विजिशन एक्ट के एक रुकावट से कुछ रुकावटें विकास में आ सकती है, लोग इसका विरोध ही केवल इसलिए कर रहे हैं।
कि इसके माध्यम से जो विकास होना चाहिए प्रदेश में और देश में, उस विकास के को किस प्रकार से अवरुद्ध किया जाए। जहाँ तक रिंग रोड का ताल्लुकात है, पूरी ज़मीन हमने कब्जे में ले ली है, उस ज़मीन के बदले किसानों को पूरी ज़मीन हमने दे दी है, उसका हमने डिमार्केशन कर दिया है।
हम्म।
बड़ी तेज़ी से पीपी पीएपी पीएपी इलाके के अंदर भी और रिंग रोड के इलाके में काम शुरू हो रहा है। हम आने वाले समय के अंदर सही टाइम पर रिंग रोड जनता को समर्पित कर देंगे।
कब तक?
हम दो हज़ार अठारह सत्रह से पहले पहले दे देंगे, दो हज़ार सत्रह के एंड से पहले पहले दे देंगे।
दो सर अपार्टमेंट एक्ट कब तक लागू होगा?
अपार्टमेंट विधानसभा से हमने पास कर दिया है, उसको दिल्ली में कंसल्ट के लिए भेजा है, दिल्ली से कंसल्ट आते ही अपार्टमेंट एक्ट लागू हो जाएगा।
हम्म। और कब से होगा लागू? क्योंकि एक बार आपने ऐसी कुछ बात कही थी कि पिछले कुछ समय से लागू होगा।
नहीं, जिस एक्ट तो हमेशा रेट्रोस्पेक्टिव लागू होता है तो उसमें स्पेसिफिक प्रोविजन होता है।
हम्म।
जिस दिन ये एक्ट आएगा, पास होकर कंसल्ट होकर आएगा दिल्ली से, उसी दिन से लागू हो जाएगा।
हम्म। इमीडिएट सर राइट नाउ आपको क्या सबसे बड़ी कमी लगती है हमारे शहरों में?
हमारे शहरों में जैसे मैंने कहा इंटीग्रेटेड प्लानिंग की कमी नहीं।
एक सपना देखा है पीएम नरेंद्र भाई मोदी ने कि हर भारतीय के पास एक घर हो, और हाउसिंग बोर्ड भी बहुत हद तक इस कार्य को करता है कि हमारे यहाँ जो low middle class, middle class और जो गरीब लोग हैं उन लोगों को घर मिले, उनके सर के ऊपर एक अपनी छत हो। कुछ नया शुरू कर रहे हैं।
हाउसिंग बोर्ड अपनी स्थापना से लेकर अभी तक केवल दो तीन लाख मकान बना पाया है, जिसमें गरीब अमीर सब कुछ शामिल है।
बस।
जबकि Rajasthan के अंदर 2022 तक साढ़े अठारह लाख मकानों की जरूरत है।
तो सर अब आपके अंदर आगे आप क्या करोगे?
इसलिए हाँ, इसी इसीलिए हमने एक जल्दी ही, हम जल्दी आने वाले एक महीने के अंदर ही अब मुख्यमंत्री जन आवास योजना के नाम से एक, एक पॉलिसी ला रहे हैं, जिसके तहत हम चाहे जेडीए हो, चाहे अर्बन जितनी अर्बन बॉडीज हो, चाहे चाहे पब्लिक पार्टिसिपेशन हो, चाहे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप हो, चाहे हाउसिंग बोर्ड हो, इन सब के द्वारा एक मैसिव ड्राइव पैदा करना चाहते हैं।
हम्म।
इस मैसिव ड्राइव के साथ हम साढ़े अठारह लाख लोगों को मकान 2022 तक देना, ये चुनौती हम सब के लिए चुनौती है, सरकार के लिए भी चुनौती है, हम सब के लिए चुनौती है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि इस पॉलिसी के आने के बाद वो तेजी से इस दिशा में काम करेंगे और 2022 से पहले ही Rajasthan के अंदर इस टारगेट को हम अचीव कर लेंगे।
और बस इन बहुत अच्छे शब्दों के साथ कि 2022 तक हर किसी के सर के ऊपर उसकी अपनी छत हो। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मंत्री जी हमारे कार्यक्रम में आने के लिए।
Thank you.
नमस्कार। तो ये था आमने सामने श्री Rajpal Singh Shekawat जी के साथ। अगले शनिवार हम फिर होंगे आपके बीच, तब तक जय हिंद।